और चलिए बागे बढ़तों ये बात करेंगे आज आपको बता दे कि निकाल चुनाओ का प्रचार शोर ठंब जाएगा आज पहले चुरन का जो चुनाओ प्रचार है उसका शोर ठंब जाएगा ये बड़ी जौनकारी और आपको बता दे आज शाम पांच बज़े के बाद ड पूरा दमखमन लगा रही है और बिजेपी और साथी कॉंग्रिस दोनों ही पातियों की तरप से आज रैली का आयोजन है और रोडशो की अच्वाइका इस दोरान आपको बता दे कि लगातार जीत का दम राजनतिक पातिया भरती भी निजर आ रही है जुनता के बीच जाकर तमाम बड़े वादे दावे किये जा रहे हैं और जोरान आपको बता दे कि आज बिजेपी अपना संकल्प पत्र भी जारी कर रही है जसमें तमाम बड़े वादे जौनता से किये जाएंगे और जादा जौनकारी के साथ कुल्भूशन हमारे साथ समवादाता लाइब जुड़ गये हैं कुल्भूशन जिस तरह से लगातार निकायत चुनाओ के पहले चुनन को लेकर आज हलाकि चुनाओ प्रचार का जो शोर है वो थम जाएगा लेकिन अगर हम जिक्र करें तो तम काम बड़े दावे और वादे करती हुई नजर आ रही है और लगतार ये तस्वीर भी में आपको दिखाना चाहूँगा कैमरामेन से कहूँगा कि ये तस्वीर कमलनाथ के रोडशो की दिखाई है इसके साथ ही मुख्यमंत्री शिवराज सिंच चोहान का रोडशो इंदौर में देखने को मिल रहा है जोती रदिस सिंधिया और यहाँ पर केंद्री मंत्री नरिन सिंग तोमर का रोडशो आज गौलियर में रहेगा प्रदेश अद्देक्ष बीजपी के बीडी शर्मा पहुँचेंगे सागर और ये रोडशो की आप तस्वीर देखिये की गाडियों का जन सहलाब है और ये भोपाल के नहरू नगर में कौंग्रेस प्रदेश अद्देक्ष कमलनाथ का रोडशो है यहाँ पर जो पहले चरन का मददान होना है 6 जुलाई को उसके पहले यहाँ पर अन्तिम चरन के प्रचारपिसार में दिगज नेता जो है अपनी पूरी ताकत जोगते हुए नजर आ रहे हैं और इसी ताकत के साथ कमलनाथ जो है आज रोडशो करते हुए नजर आ रहे हैं और इसके साथ ही मुख्यमंत्री सही तमाम जो दिगज नेता हैं वो रोड शो में नजर आएंगे और ये तस्वीर आप लगतार रोड शो की देख सकते हैं कि तमाम दिगज नेता जो हैं वो इस रोड शो में शामिल हुए हैं यहां पर आप देखने वाली बात होगी कि कैसे पहले चरंड का मतधान के बाद जो है कमाम दिगज नेता है वो दूसरे चरंड के अपके लिए अपनी हका Gan को रोटेंगे लेकिन अब जो इस चुनाविश मैदान में तमाम दिगज नेता जो है अपनी ताकत लगाते हुए नजर आ रहे हैं और वहीं यह तस्वीर हमने आपको लगतार दिखाई कि कैसे जो है यहाँ पर नेताओं का जो है आज पहले चरन के मतदान के पहले रोडशो देखने को मिला एक बड़ा रोडशो राजानी भोपाल इंदौर गौलिय सागर में आज देखने को मिल रहा है और 6 जुलाई को सुबा 7 बजे से जो है मतदान नगरी निकाय चुनाओ को लेकर शुरू हो जाएगा मतबदेश में 7 साल बाद चुनाओ है दोनों ही पार्टियां जो है उनके दिगजनेता पूरी दमखम के साथ चुनावी मैदान में बिल्कुल कुलभुशिंट जस तरह से आपने अभी जिक्र किया कि 7 साल बाद नगरी निकाय चुनाओ हो रहा है जो कि बेहद महतवपून हो जाता है और ऐसे में तमाम जो राजनितिक पार्टियों की तरफ से किये जा रहे हैं किसके वादे जो हैं किनके वादों पर जनता विश्वास कर पाएगी नगर निगम और नगर पालिका में अपना प्रतीनिदी किसे चुनना है क्योंकि मदबदेश में 7 साल बाद चुना हो रहे हैं और ऐसी इस्तिति में 2 साल तक यहाँ पर जो पार्शत प्रत्याशी हैं उन्होंने वाद में क्या समस्या हैं उनको जाका भी नहीं लोगों का हा अगर बात की जाए तो तमाम दिगजनेता चुनावी मैदान में हैं और अपनी नजर बना कर रखेगा तमाम अबडेट आपसे लेते रहेंगे